टेन उनचास डिग्री बटे कॉट इकतालीस डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। हम देखते हैं कि उनचास डिग्री प्लस इकतालीस डिग्री नब्बे डिग्री होता है, दोनों कोण परस्पर पूरक हैं। तो हम टेन उनचास डिग्री को लिख सकते हैं टेन नब्बे डिग्री माइनस इकतालीस डिग्री। हमने टेन उनचास डिग्री को लिख दिया नब्बे डिग्री माइनस इकतालीस डिग्री और कॉट इकतालीस को हमने एज इट इज रहने दिया। अब ये मान कितना हो गया? सूत्र हमारा है tan 90 degree minus theta होता है कॉट थीटा। तो चूंकि tan 90 degree minus theta cot theta के बराबर होता है, इसलिए अंश हो गया कॉट इकतालीस डिग्री और हर हमने ऐसा का ऐसा रहने दिया, मान हो गया कॉट इकतालीस डिग्री बटे कॉट इकतालीस डिग्री। दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो कैंसिल होके मान आ जाएगा एक। इसलिए दिए गए त्रिकोणमितीय व्यंजक का मान है एक। साइन स्क्वायर पचास degree plus sine square चालीस डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। हमें दिए गए व्यंजक में जो कोण मिले हैं वो हैं पचास डिग्री और चालीस डिग्री। हमें दो कोण मिले हैं, एक है पचास डिग्री, दूसरा है चालीस डिग्री। इन दोनों का योग नब्बे डिग्री होता है, अर्थात दोनों कोण परस्पर पूरक हैं। तो हम इसका मान निकालने के लिए साइन चालीस डिग्री को कैस पचास डिग्री में कैसे बदल सकते हैं? हम सूत्र का प्रयोग करते हैं, क्योंकि साइन नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री चालीस डिग्री होता है, इसलिए दूसरा पद हो गया साइन स्क्वायर नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री। हमने साइन स्क्वायर चालीस डिग्री को लिख दिया साइन स्क्वायर नब्बे डिग्री माइनस पचास डिग्री। अब साइन 90 डिग्री माइनस थीटा के सूत्र का हम प्रयोग कर सकते हैं। साइन 90 डिग्री माइनस थीटा होता है कॉस थीटा। तो चूंकि sine 90 degree minus theta cos theta होता है, इसलिए दूसरा पद हो गया कॉस स्क्वायर पचास डिग्री। तो हमने क्या प्राप्त कर लिया? व्यंजक का मान है साइन स्क्वायर पचास degree plus cos square पचास degree. Sine square theta plus cos square theta one होता है, इसलिए सर्वसमिका से ये मान हो गया एक के बराबर। हमने सर्वसमिका का उपयोग किया, sine square theta plus cos square theta एक होता है, तो इसलिए साइन स्क्वायर पचास degree plus cos square पचास डिग्री का मान एक होगा। दिए गए व्यंजक का मान एक है। टेन उनतालीस डिग्री माइनस कॉट इक्यावन डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ हमें जो दो कोण दिख रहे हैं, उनतालीस डिग्री और इक्यावन डिग्री। ये कोण परस्पर पूरक हैं क्योंकि इनका योग 90 डिग्री के बराबर होता है। तो हम कॉट इक्यावन डिग्री को उनतालीस डिग्री में किस प्रकार से बदल सकते हैं? हम ये एक्सप्रेशन को लिख देते हैं टेन उनतालीस डिग्री, पहला हमने पद ऐसा कैसा लिख लिया और दूसरे पद को लिख दिया कॉट 90 डिग्री माइनस उनतालीस डिग्री, क्योंकि 90 डिग्री माइनस उनतालीस डिग्री इक्यावन डिग्री के बराबर होता है। अब cot 90 degree minus theta tan theta होता है, तो इसलिए दूसरा पद हो गया टेन उनतालीस डिग्री के बराबर। तो मान क्या हो गया, टेन उनतालीस डिग्री माइनस टेन उनतालीस डिग्री। चूंकि cot 90 degree minus theta tan theta होता है, इसलिए कॉट 90 डिग्री माइनस उनतालीस डिग्री में थीटा क्या है, उनतालीस डिग्री, तो ये मान टेन में कैसे बदल जाएगा, टेन उनतालीस डिग्री बन जाएगा। अब दोनों पद समान हैं, ऋणात्मक चिन्ह बीच में है, दोनों कट जाएंगे, मान आ जाएगा जीरो, इसलिए अभिष्ट मान शून्य है।